हम इस नई सरकार के विरोध में खड़े हैं और सबसे पहले हम मानने मुक्षबंतरी जी को धन्यवाद देना चाहते हैं कि लगतार नौ बार उन्होंने शपत लेकर के इतिहास रचने का काम है और नौ बार तो लिया ही महदे लेकिन एक ही टर्म में तीन तीन बार लिया ऐसा अद्बुन नजारा हम लोगों ने नहीं देखा हमाने दोनों सब्राट चौधरी जी डिप्टी सीम बने बड़ी खुशी है कि ये डिप्टी सीम बने इनका ब्यान हमने देखा कि भाजपा जो है इनकी माँ भाजपा पार्टी जो है माँ लेकिन हम तो कहना चाहते है आज़े दीन आपकी माँ हुई औरिजिनल तो आप तो पहले हमारे दल में ही थे अच्छा चलिए ठीक है चलिए कोई बात ने आप आश्विकार कीजे लेकि जनता तो इस बात को जानती है हमें खुशी है कि साथ में दो डिप्टी सीम बने और विजय सिनाच जी डिप्टी सीम बने स्पीकर पत्पे भी रह लिए नेता विरोधी दल भी रह लिए और दिप्टी सीम भी रह लिए तो इसके लिए आप तीनों लोगों को विशेश तोर पे हम बधाई देना चाहते हैं माने मुख्यमंत्री जी हमारे लिए आदर निर्थे हैं और हमेशा रहेंगे हम इनकी इज़त हमेशा करते आए हैं और करते रहेंगे और हम तो कई बार इनके नेत्युत में काम करने का मौका मिला और हम लोगों ने काम किया मिल करके इसमें कोई दो रहें नहीं आगे हम सारी बात को भी हम अपने आप लोगों के समख जो है रखने का काम करेंगे आइ अब कई बार मांने मुख्वनती जी जो हैं इस बात को बोलते रहें कि तुम मेरा बेटा जैसा हो कई बार बोलते हैं और हम भी अपना मानते हैं अपने गारजन मानते हैं और आप लोग भगवन राम की चर्चा करते हैं हम आप सब के मन में तो राम हैं लेकिन एक बाद समझना पड़ेगा हम तो नित्रीज जी को एक दश्रत जो पिता है उनके रूट में ऐसा गाजियन मानते है कि भाई कई बार जो है इन्होंने कई बार आप लोगों के सामने भी बूलागा आप तो यही करेगा यही आगे बढ पार तो चलिए नौजवाने लोगना आगे बढ़ेगा आगे काम करेगा लेकिन कई बार मजबूरिया रही होंगी इनकी जैसे बस्रत की मजबूरी थी राजा दस्रत की कि लिए अ HTTP को जो है बनवास जो है भेज दिया गया लेकिन ऐस बाह को एक हम मांते हैं कि हम बनवास नहीं आये हैं बलकि हमको इन्होंने भेजा है जनता के बीच उनके सुख और दुख के भागिदार बने को पहले बारी अपने से दूर किये वो भी क्या मजबूरिया रही हमको नहीं पता ना आपको पता किसी को नहीं पता क्या मजबूरिया रही लेकिन इन्हों ने पहली बार जब दूर किया तो एक ही बात निकल के आया क्या बात निकल के आया कि आप जो है explain कर दीजे आपके उपर जो है मुकदमा है केस है जब दुबारा जब इन्हों ने अपनाने का काम किया तो इन्हों ने कहा कि इसा बीजेपी वाला सब पसाने का काम करता है पीडी और सीवियाई लगा देने का काम करता है देखे हम तो आपको इजद देते हैं और आगे भी देते रहेंगे लेकिन याप कानन है कि आप कभी इधर रहते हैं कभी उधर रहते हैं ये तो सब लोग जानना चाहता है सबन 방 culture इच्छा है आखिर क्या ऐसा हो गया कि आपको यह लेना पड़ा है तो हजार भीस का हम लोग चुनाओ जीद कर क्या है मात्र वैमानी के बाद 12,000 का डिफ्रेंस था पुरे महांगर बंदर और NDA में आप क्यों छोड के आए आपने यही बोला था ना कि हम एडिये इसी लिए मुराहें क्योंकि हमारे पार्डी को तोड़ा जा रहा है मरे विधायकों को प्रलोभथ दिया जा रहा है उर आपने यह गजो ए गया ठाई हम लोगों का एक ही लक्ष है ना पर्धान मंत्री बनना है ना किसी को मुख्ष मंत्री बनना है तेज भर के विपक्षो को गोल बंद करके जो ताना शाह है उसको दुबारा नहीं आने देना है इसलिए ना पाय थे इस एए और आप जब गवडर हाउस गए मुहड़े मुक्षि मंत्री जिजी जब आप भाई छाइ तो आप डिया अप्का रख आपने बोला कि मन नहीं लग रहा 510 एफ्ट अम्नी लगा है तुरियस अंतित अफ़का न देने के ते जो काम आप बोलते थे संभावे उसको हम लोग ने मुंकिम करके दिखाने का काम किया आपने 2020 के चुनाओं में क्या कहा था जूट मत बोलिए का देखिए हम आप लोग से उमर में छोटे अपने बाप के पास से लाएगा जेल से पैसा लाएगा नौकरी माटेगा और संभावे क्या बोले थे और हमने उस समय चुनाओं के दौरान रोजगार पर विशेश तूट पर हमने बोला था हमने साइटिफिक अधिर्द किया रिक्पदे हैं इतनी इतनी है उसको हम लोग जो है भरने का काम करेंगे कि अधिक हमको तुक इस बात का नहीं है कि हम लोग विपक्ष में आगे हमको तो खुशी है कि उन सत्रा महिनों में जो देश में किसी सरकार ने ने किया उसको हमारी मागन बंदन सरकार ने करने का काम किया कि अब बताइये आप को याद होगा जब आप बीजेपी को दोका देना चाहारे थे कि हम तो नहीं आना के साथ आना यह कशे इबात आपको कहें भी थे कि हम तो नहीं आना चाहते हैं मुखमु ङवी लेकिंगि देश-बर के सभी नेताओं का दभाव है कि भाई एक बार 2024 के चुनाओं में हम लोग एक जूट हो जाएं और एक जूट हो करके मोधी जी को हराने का काम करें तब हमने क्या कहा था मुक्तमांत्री जी याद है विजय जी है आप भी सामने है हम कहते हैं सरकार नहीं आएंगे हम बाहर रहकर करके आपको सबड़त देंगे और आपके सरकार को कोई खातरा नहीं होगा चलाइए सब्सक्रा निफिकर हो करके चलाइए ठीके हम लोगों का भी लक्ष है भाजपा को देश से भागाने का करें संप्रदाइक शक्तियों को जो विशार धारा है जो समाज में जहाद बोने का काम करती है उसको अम लोग भंगाने का काम करें इसी लिए ना हम लोग एक साथ आये थे और तो कोई कारण अम लोगजेा है उसको अमोर कोई को विट ना हम इसी लिएयों को विए रे याये थे लिए ये यई리 सूंपक प्रहित बोचे dieser प्लहक च secrets झाल झाल